दोस्तों, अगर आप अजमेर आए और anasagar झील नहीं देखी तो समझ लीजिए कि आप अजमेर आए ही नहीं। नज़ारा ही ऐसा है यहाँ का, जो कि यहाँ पर आए हुए टूरिस्ट का दिल लुभा लेता है। क्या गजब का और क्या मस्त मजेदार सीन है यार anasagar का। और हाँ, ये anasagar झील वही anasagar झील है जिसके बारे में आपने सुन रखा है कि ख्वाजा गरीब नवाज के कहने पर पूरे anasagar झील का पानी एक कासे में आ गया था। क्यों? क्योंकि राजा के सैनिकों ने ख्वाजा गरीब नवाज के मुर्शिद को पानी देने से मना कर दिया था। तो वो पूरी कहानी क्या थी और आज की डेट में ये anasagar झील कैसे दिखता है, ये सारी कहानी हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो चलिए चलते हैं anasagar झील, लेकिन चलने से पहले दिल से रिक्वेस्ट है, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए चलते हैं। तो दोस्तों, मैं एंट्री कर चुका हूँ गेट के अंदर। आप देख सकते हैं चारों तरफ का नज़ारा, और ये रहा गेट जिधर से मैंने एंट्री किया है। और साइड में देख सकते हैं टिकट घर भी है, पच्चीस रुपये का टिकट लेके मैं अंदर आया हूँ, ठीक है। और अब इस गेट से मुझे अंदर जाना है, तो चलिए चलते हैं। और रास्ते में जो नज़ारा है आप देखिए, फूल पत्तियों के कितने अच्छे अच्छे पौधे लगाए गए हैं। देखिए क्या मस्त सीन है यार, मज़ा आ रहा है। और हवाएं इतनी मस्त चल रही है ना, मतलब राजस्थान की गर्मी देखिए, मार्च में आपको पता है ये गर्मी स्टार्ट हो जाती है और राजस्थान की गर्मी की तो अलग ही बात है, लेकिन क्या मस्त हवा चल रही है, बिल्कुल लग ही नहीं रहा कि गर्मी का मौसम है। और anasagar से उठने वाली जो लहरें हैं ठंडी हवा की, वो भी एहसास दिला रही हैं ठंडक का। क्या मस्त नज़ारा है। चलिए हम अंदर चलते हैं। आप देख सकते हैं हवाएं कितनी तेज़ चल रही हैं। और ये जो चारों तरफ से रास्ता है दोस्तों, ये सुभाष उद्यान का है। सुभाष उद्यान के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। anasagar के प्रांगण में ही स्थित है सुभाष उद्यान, जिसे दौलत बाग भी कहा जाता है। इस सब के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। पहले मैं आपको लिए चलता हूं सीधे anasagar. ये रास्ता सीधे anasagar को जाता है। ये रास्ता जो बना हुआ है ना, सीधे anasagar को जाता है। चारों तरफ का नज़ारा आप देखिए, लहराते हुए फूल पत्तियाँ, क्या मस्त नज़ारा है, एहसास कुछ अलग ही है यहाँ का। <laughs> और देखिए ये जो बना हुआ है यहाँ पर बरामदे जैसा, इसे कटहरा बोलते हैं और ये anasagar झील के किनारे पर है। यहाँ से बैठकर आप anasagar का जो दृश्य है उसे आप देख सकते हैं बहुत ही प्यार से। और ये देखिए, ये जो चबूतरा बना हुआ है, यहाँ पर कबूतरों को दाना डाला गया। बहुत सारे कबूतर यहाँ पर आए हुए हैं, दाना चुग रहे हैं। क्या मस्त सीन है यहाँ का भी। देखिए चारों तरफ का नज़ारा, हरियाली और क्या खूबसूरत नज़ारा है दोस्तों, <laughs> है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये खजूर का पेड़ है, लेकिन लग तो बहुत छोटा रहा है। आप कमेंट करके बताइए दोस्तों, ये किस चीज़ का पेड़ है। लग तो खजूर का रहा है, लेकिन इतना छोटा।
हवा बहुत तेज़ चल रही है। हवा इतने तेज़ है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो आ, मैं अपना मोबाइल लिया हूं जिससे रिकॉर्ड कर रहा हूं, वो हिल रहा है बहुत तेज़ी से और मजबूती से इसको पकड़े हुआ हूँ, कहीं गिर ना पड़े। <laughs> चलिए, साथ में कोई है भी नहीं, मैं अकेले ही आया हूँ anasagar झील के लिए। और देखिए धीरे धीरे हमारी मंजिल करीब ही आती जा रही है। थोड़ा सा पेशेंस रखिए दोस्तों, बस सामने ही है anasagar झील। मैं आपको सोच रहा हूँ कि anasagar झील तक पहुँचने के लिए <laughs> जो चारों तरफ का सीन है वो भी मैं आपको दिखाता चलूँ, क्योंकि कितना मस्त सीन है, हरियाली का नज़ारा है, आप देख ही सकते हैं। और बस बहुत ही पास आ गया हूँ मैं, बहुत ही करीब आ गया हूँ, बस सामने ही है anasagar झील, बस मैं पहुँचने ही वाला हूँ। देखिए कुछ लोग लौट भी रहे हैं anasagar झील का दर्शन करके, जियारत करके। <laughs> चलिए बस पहुंच गया हूं मंजिल तक अपनी। ये रही सीढ़ियाँ और ये चारों तरफ का नज़ारा देखिए, घास, हरियाली वाला घास है, मस्त हरा भरा। और चलिए सीढ़ियों से चढ़ते हुए मैं आपको दिखाता हूँ anasagar झील का दृश्य। हमारा, हमारी विरासत हमारा गौरव, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण। देखिए सीढ़ियों पर मैंने चढ़ दिया और ये मैं पहुंच गया हूँ ऊपर। <laughs> और यहाँ से आपको दिखेगा anasagar झील का नज़ारा। anasagar झील को आणा सागर भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है अभी आपको बताता हूँ। पहले तो आप देख लीजिए anasagar झील का नज़ारा है कैसा, दिखता कैसे है आज की डेट में। तो ये ये बिल्कुल पास आ गए हम दोस्तों। <laughs> और ये रहा आपका anasagar झील, आपका, हमारा और पूरे राजस्थान का, पूरे इंडिया का anasagar झील का नज़ारा। देखिए क्या मस्त नज़ारा है। हवा की लहरें इतनी तेज़ है ना दोस्तों कि देखिए पानी जो लहर आ रही है पानी को कितना मतलब ऊपर ऊपर उठा रही है। देखिए अब मैं आपको इसके बारे में थोड़ा सा आप देखिए नज़ारा और इसके साथ इसके बारे में कुछ जानते भी चलिए। जो anasagar का जो फैलाव है ना दोस्तों, वो लगभग तेरह किलोमीटर की परिधि में विस्तृत है। यानी anasagar के किनारे किनारे अगर आप चलते जाएंगे तो आप लगभग तेरह किलोमीटर की जो दूरी है वो आप तय कर लेंगे, ठीक है। और ये देखिए चारों तरफ का नज़ारा मैं थोड़ा सा घुमा के आपको दिखा दे रहा हूँ यहाँ से भी, ठीक है। और मैं आपको बता दूँ इसका जो निर्माण है, anasagar का जो निर्माण है वो कराया था पृथ्वीराज चौहान के दादा, जिनका नाम था अरुणोराज, या फिर उनको कहा जाता आणा जी चौहान, ठीक है। तो आणा जी चौहान के नाम से ही इस झील का नाम आणा सागर पड़ा और जिसे बाद में anasagar कहा जाने लगा। इसका जो निर्माण हुआ था 1135 से 1150 ईस्वी के बीच में हुआ था। किसने कराया था? आणा जी चौहान ने। कौन थे? पृथ्वीराज चौहान के दादा थे, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आप याद रखिए। और देखिए क्या मस्त लहरें उठ रही है यार, ये हवा का झोंका इतना तेज़ है ना, मैं आपको बता दूं मोबाइल यार लग रहा है अब गिरा तब गिरा, बहुत ही मजबूती से पकड़े हुए हैं। और वो देखिए बीच में जो आपको दिख रहा है वो एक टापू है, ठीक है, चारों तरफ झील से घिरा हुआ एक टापू है जिसे आप देख सकते हैं बिल्कुल बीचों बीच में। और क्या इसकी हवा की लहरें उठ रही। और देखिए यहाँ से मैं आपको बता दूं दोस्तों, आपने अभी देखा भी होगा, ये जो चारों तरफ इसके पहाड़ियाँ नज़र आती है ना, देखिए अभी मैं आपको दिखाता हूँ। अभी तो फ़िलहाल मैं आपको बोट की तरफ ले चलता हूँ। बोट की तरफ, यहाँ से आप बोट पर बैठकर सवारी भी कर सकते हैं। देखिए ये रहा, फ़िलहाल आप देखते चलिए anasagar झील का नज़ारा, चारों तरफ से क्या मस्त सीन है। देखिए बहुत ही पास आ रहा है अब, ये रहा। और देखिए चारों तरफ का नज़ारा, और इसके उस साइड में चारों तरफ से अरावली पहाड़ियाँ आपको दिख रही होंगी। और ये देखिए ये भी अरावली पहाड़ी का एक दृश्य है। और ये रहा, यहाँ से बोट पर बैठने के लिए एंट्री कर सकते हैं। और ये रहा बोट का जंक्शन, यहाँ से आप बोट पर बैठ सकते हैं, मोटर बोट पर भी और स्पीड बोट पर भी। मैं आपको इसके पास लिए चलता हूँ, थोड़ा सा करीब दिखाता हूँ। क्या मस्त सीन है यार, कसम से दिल खुश हो गया, कि मज़ा आ गया। <laughs> ये देखिए बोट यहाँ से छूट चुकी है और ये स्पीड बोट है। ये जो स्पीड बोट है ना दोस्तों, ये तीन मिनट के अंदर पूरे झील का राउंड लगा के आपको पहुंचा देगी वापस। ये इतनी स्पीड में चलती है। और देखिए छूटी कितनी स्पीड से है। और देखिए ये है स्टेशन स्पीड बोट और मोटर बोट का। यहाँ से आप जाकर झील का मतलब झील की मतलब सैर कर सकते हैं। स्पीड बोट स्पीड बोट बहुत स्पीड से चलती है और इस पर वही लोग बैठ सकते हैं जिनका दिल थोड़ा मजबूत हो। जो घबराते हैं उनको मोटर बोट पे बैठना चाहिए, क्योंकि वो थोड़ा धीरे चलता है, लेकिन स्पीड बोट बहुत स्पीड में चलता है। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ से नज़ारा। और देखिए लहरें कितनी ऊपर ऊपर उठ रही हैं। तो ऐसे में स्पीड बोट पर जो बैठना बहुत ख़तरनाक भी हो सकता है दोस्तों। ठीक है, तो आप कभी आइएगा, अगर मजबूत दिल वाले हैं तभी। ये देखिए ये अरावली पहाड़ियाँ आपको दिख रही होंगी, ये अरावली पहाड़ियाँ हैं, अरावली पर्वत श्रृंखला की पहाड़ियाँ। ठीक है, और यहाँ पर हमारे कुछ भाई मज़े ले रहे हैं किनारे पर बैठकर लहरों का। ये देखिए अरावली पहाड़ियाँ कितनी मस्त दिखती है यहाँ से। काश मैं अरावली पहाड़ियों पर भी जा सक जा पाता। देखिए कभी मौका मिला तो देखेंगे। फ़िलहाल अभी देखिए ये स्टेशन है और यहाँ पर मैं आपको इसका रेट लिस्ट भी अभी दिखाऊंगा कि मतलब ये जो मोटर बोट है और स्पीड बोट है, इस पर बैठने का क्या चार्ज लगता है, वो भी अभी मैं आपको दिखाऊंगा। ठीक है, तो चलिए लिए चलता हूँ आपको उसी साइड में। और देखिए बैठ चुके हैं कुछ लोग और छूटने के लिए तैयार है।
मोटर बोट और स्पीड बोट भी। और इस तरफ से ये एक छोटी पहाड़ी भी है। पहाड़ियों पर देख सकते हैं आप दोस्तों पेड़ पौधे उगे हुए हैं। और ये पेड़ पौधे ये जो इस पर उगे हुए हैं ना पहाड़ियों पर, ये कटीली झाड़ियाँ हैं, जैसे बबूल हो गया, नागफनी हो गया, यही सब हैं। क्योंकि इसमें क्या होता है, इन पेड़ पौधों में पानी की ज़रूरत बहुत कम ही होती है, ठीक है। तो इसीलिए ये पहाड़ों पर उग जाते हैं, क्योंकि पहाड़ के अंदर पानी, क्योंकि पत्थर पत्थर ये सारा, इसको खोदने पर थोड़े से अंदर मिट्टी भी मिलती है, ऐसी बात नहीं है, ठीक है, जिसमें नमी होती है। लेकिन जो मैदानी भाग में मिट्टी होती है उसकी नमी के तुलना में वहाँ पर नमी कम होती है पहाड़ों में, तो इसलिए वहाँ पर उतनी हरियाली नहीं हो पाती। लेकिन हाँ, कटीली झाड़ियाँ हैं। देखिए मैं आपको लिस्ट दिखाता हूँ। ये देखिए टिकट दर है आना व जाना दस रुपये प्रति व्यक्ति और पचास रुपये तीन वर्ष के लिए, ठीक है। ये टापू पर आने जाने के लिए है। और ये जो रेट लिस्ट है ये anasagar झील की सैर करने के लिए है। देख सकते हैं स्पीड बोट से अगर आप बैठेंगे तो दो सौ रुपये तीन मिनट के अंदर झील का राउंड लगा देगा, और मोटर बोट पे बैठेंगे तो सौ रुपये बीस मिनट के लिए झील का राउंड लगा देगा, ठीक है। तो मोटर बोट क्योंकि थोड़ा स्लो चलता है तो इसलिए बीस मिनट लेगा और सौ रुपये ही उसका आपको चार्ज देना पड़ेगा। स्पीड बोट बहुत स्पीड में चलता है, तो कमज़ोर दिल वाले कृपया स्पीड बोट पे ना बैठें, वो मोटर बोट पर ही बैठें। <laughs> ये मेरी तरफ से सलाह है। अगर आप आएँ कभी तो देखिएगा बैठकर, मज़ा आएगा, बहुत मज़ा आएगा। और अब देखिए चारों तरफ का नज़ारा। और इसके बारे में मैं आपको कुछ और बता दूं दोस्तों कि सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में शाहजहाँ ने झील के किनारे लगभग बारह सौ चालीस फीट लंबा कटहरा बना बनवाया है और लगभग पाँच बार दरियों का भी निर्माण कराया है। और यहाँ पे थोड़ा सा सावधान रहना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि लहरें बहुत ऊपर ऊपर उठ रही हैं। क्या बताऊँ, लहरें बहुत ही ऊपर उठ रही हैं दोस्तों, बहुत ही सावधान रहना पड़ेगा। लगता है कहीं ऊपर छींटे ना आ जाएं। बहुत ही सावधान रहना पड़ेगा दोस्तों। बहुत तेज़ हवा भी है और लहरें भी बहुत ऊंची उठ रही हैं। ज़बरदस्त सीन, क्या बात है। देखिए लहरों को देखिए, लह अरे बाप रे, अरे अरे अरे, अरे बचा बचा बचा, अरे यार पूरा चेहरा भीग गया, मोबाइल भी लगता है भीग गया। <laughs> तो मोबाइल थोड़ा सा साफ करता हूँ, भीग गया लगता है, चेहरा भी भीगा हुआ, पूरा मुंह में पानी आ गया। तो मोबाइल मैंने साफ़ कर लिया दोस्तों। और ये देखिए, ये जो मोटर बो स्पीड बोट है, ये छूटने वाला वाली है। इसकी स्पीड आप देखिए, देखिए स्पीड, देखिए स्पीड, स्पीड, त, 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 तेज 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 स्पीड, क्या स्पीड है। देखिए स्पीड इसने पकड़ लिया, क्या स्पीड पकड़ा इसने, देखिए, देख सकते हैं सीन आप। <laughs> तो इसीलिए कह रहा हूँ कि कमज़ोर दिल वाले इस स्पीड बोट पर ना बैठें, वो मोटर बोट पर बैठे। देखिए मोटर बोट एक वापस आई है, इसकी स्पीड ऐसे ही रहती है धीरे धीरे, तो इसीलिए तो बीस मिनट में पूरा राउंड लगाता है।
और दोस्तों यहीं पर मैं आपको बताता चलूं कि ख्वाजा गरीब नवाज जब मदीना से इंडिया आए तो इस anasagar के पास में ही उन्होंने अपना डेरा जमाया, ठीक है। तो उन्होंने अपने मुर्शिद से वुज़ू बनाने के लिए anasagar से पानी मंगवाया, लेकिन उनके यहाँ पर आने से उस समय के जो राजा थे उनके शान में, उनके सम्मान में, उनकी कीर्ति में कमी हो रही थी और ख्वाजा गरीब नवाज की शान बढ़ती ही जा रही थी। तो राजा ने सिपाहियों से उस anasagar के पास पहरा लगवा दिया कि ख्वाजा गरीब नवाज़ को anasagar का पानी नहीं मिलना चाहिए, नहीं दे, ना दिया जाए, ठीक है, जिससे कि वो खुद ही वापस चले जाएंगे। तो जब ख्वाजा, ख्वाजा के मुर्शिद आए पानी लेने तो सिपाहियों ने मना कर दिया। मुर्शिद ने जाकर ख्वाजा गरीब नवाज़ को सारा किस्सा सुनाया। तो ख्वाजा गरीब नवाज़ ने कहा कि तुम जाओ anasagar के पास और anasagar से कह दो कि पानी तुम्हें ख्वाजा गरीब नवाज़ ने बुलाया है, ठीक है। तो उनके इतना कहने पर ही मुर्शिद के कासे में सारा anasagar का पानी भर गया। तो क्या हुआ, उसके पूरे राज्य में त्राही त्राही मच गई, क्योंकि जनता को पीने के लिए पानी जो मिल रहा था anasagar से ही मिल रहा था, पीने के लिए पानी नहीं। तो पूरी जनता परेशान हो गई। जनता परेशान होकर जब राजा के पास पहुंची तो आखिरकार राजा को माफ़ी मांगनी पड़ी ख्वाजा गरीब नवाज़ से। तो उसके बाद ख्वाजा गरीब नवाज़ ने उनको माफ़ कर दिया और मुर्शिद को बोला कि जाओ इस कासे का पानी anasagar में डाल दो। और anasagar में जब कासे का पानी पड़ा तो फिर से पूरा anasagar पानी से भर गया। तो दोस्तों इसी के साथ मैं ये वीडियो यहीं पर कंप्लीट करता हूं, लेकिन आप इसके बाद वाली वीडियो देखना ना भूलिएगा, क्योंकि उस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा सुभाष प्रांगण यानी कि दौलत बाग का नज़ारा, जिसे कि किसने बनवाया था, जिसे कि जहांगीर ने बनवाया था, ठीक है। तो अगली वीडियो में हम मिलेंगे दौलत बाग के खूबसूरत नज़ारे के साथ, ठीक है। ये वीडियो आप लाइक, शेयर और सबको शेयर कर देना दोस्तों, और हाँ चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना। तो अगली वीडियो में फिर मिलते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।